नमस्कार, GSTV में आपका स्वागत है। देखते हैं अंदर की बात। तो कर्नाटक विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस से पहले राजनीति अपने चरम पर है। अब कांग्रेस ने भी बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। पार्टी का कहना है कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के परिवार की हत्या करने की साजिश चल रही है। उन्होंने बीजेपी नेता पर इस साजिश का आरोप लगाया है। क्या है मामला, कौन खेल रहा है गेम प्लान, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि बीजेपी नेता अब मल्लिकार्जुन खड़गे और उनके परिवार के सदस्यों की हत्या की साजिश रच रहे हैं।
To kill Shri Mallikarjun Kharge and his entire family by the Bharatiya Janata Party is the lowest that the political discourse can stoop to. Intimidated by the all-round blessings of Kannadigas being showered on the Congress party and facing a complete rout in the ensuing Karnataka elections, B J P leaders are now hatching a plot to murder Shri Mallikarjun Kharge.
यह अब चितापुर से बीजेपी के उम्मीदवार की रिकॉर्डिंग से स्पष्ट है, जो पीएम मोदी और सीएम बोम्मई का चहेता भी है। सुरजेवाला ने कहा कि बीजेपी प्रजातंत्र की हत्या कर रही है और अब विपक्ष की हत्या की भी साजिश सामने आ रही है। बीजेपी इस स्तर तक गिर गई है कि वह मल्लिकार्जुन खड़गे की हत्या करवाना चाहती है। बीजेपी को कर्नाटका की जनता ने नकार दिया है, इसीलिए वह परेशान है। सुरजेवाला ने आगे कहा कि कर्नाटका चुनाव प्रचार के दौरान अब बीजेपी को पता चल गया है कि माहौल उनके खिलाफ है। उन्होंने एक ऑडियो क्लिप भी सुनाई जिसे चितापुर से बीजेपी उम्मीदवार की आवाज बताया जा रहा है। Bureau report, G S T V.
तो बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने के कांग्रेस के घोषणा पत्र के वादे को लेकर पीएम मोदी लगातार हमलावर हैं। उन्होंने शुक्रवार को बल्लारी में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस को निशान बनाया। फिल्म the Kerala story पर भी पीएम मोदी ने दिया बयान। क्या कहा पीएम मोदी ने, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने के कांग्रेस के घोषणा पत्र के वादे को लेकर पीएम मोदी लगातार हमलावर है।
आतंकवाद मानवता विरोधी है, आतंकवाद जीवन मूल्य विरोधी है और आतंकवाद विकास विरोधी भी है। मैं ये देखकर हैरान हूं कि अपनी वोट बैंक की खातिर कांग्रेस ने आतंकवाद के सामने घुटने टेक दिए हैं।
ऐसी पार्टी क्या कभी भी कर्नाटका की रक्षा कर सकती है? कर्नाटका की रक्षा कांग्रेस कर सकती है? कर्नाटका के नागरिकों की रक्षा कर सकती है? भाइयों बहनों, आतंक के माहौल में यहां के उद्योग, यहां की I T industry, यहां की खेती किसानी, यहां की गौरवमयी संस्कृति, सब कुछ सब कुछ तबाह हो जाएगी। वोट बैंक के डर की वजह से आज कांग्रेस आतंकवाद के खिलाफ एक शब्द बोलने की भी हिम्मत खो चुकी है।
उन्होंने शुक्रवार को बल्लारी में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस के घोषणा पत्र में ढेर सारे झूठे वायदे हैं। कांग्रेस का घोषणा पत्र मतलब तालाबंदी और तुष्टिकरण का बंडल है। अब तो कांग्रेस की हालत इतनी बुरी है कि उनके पैर कांप रहे हैं और इसीलिए कांग्रेस को मेरे जय बजरंगबली बोलने पर भी आपत्ति होने लगी है। पीएम मोदी ने फिल्म the Kerala story का भी जिक्र किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि ऐसा है कि आतंकी साजिश पर बनी फिल्म the Kerala story की इन दिनों काफी चर्चा है। कहते हैं कि केरला स्टोरी सिर्फ एक राज्य में हुई आतंकी साजिशों पर आधारित है। देश का इतना खूबसूरत राज्य जहां के लोग इतने परिश्रमी और प्रतिभाशाली होते हैं, उस केरला में चल रहे आतंकी साजिश का खुलासा इस फिल्म में किया गया है। इस सिनेमा का भी कांग्रेस ने विरोध किया। इतना ही नहीं, ऐसी आतंकी प्रवृत्तियों वाले से कांग्रेस पिछले दरवाजे से राजनीतिक सौदेबाजी तक कर रही है। Bureau report, G S T V.